हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary Khushi makeovers से वेलकम टू my channel. तो आप लोग देख सकते हैं आज जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है कि आप लोग machine से hair straightening कैसे कर सकते हैं, कौन सी machine यूज़ करनी चाहिए, क्या क्या प्रिकॉशन लेने चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले हम लोगों ने हेयर को वॉश कर लिया। वॉश करने के बाद आप देख सकते हैं हम लोगों ने आ, जो है वो हीट प्रोटेक्टर यूज़ किया है। अगर आप कभी भी स्ट्रेटनिंग करते हैं तो आपको हीट प्रोटेक्टर ज़रूर यूज़ करना चाहिए। और उसके बाद हम लोगों ने यूज़ किया है हेयर सीरम। हेयर सीरम भी हम लोगों को ज़रूर यूज़ करना चाहिए जब कभी भी हम अपने बालों में स्ट्रेटनिंग कर रहे हैं। हेयर सीरम आप कोई भी ले सकते हैं, हीट प्रोटेक्टर भी आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्ट्रिक्स का लिया था और मैंने सीरम जो है वो लोरियल का लिया है। तो आपकी हीट से आपके बाल जो है वो बिल्कुल भी हार्म नहीं होंगे और बहुत अच्छे से हो जाएगी। और यहाँ पर हम लोगों ने जो machine यूज़ की है वो की है iconic machine, professional iconic machine है और इससे हम लोग करेंगे। आइकॉनिक machine के काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं कि आप लोगों के जो बालों को है ना वो आइकॉनिक machine बहुत कम हार्म करती है और उसकी जो हीट होती है वो इस तरीके की होती है कि आपके बालों को अपने आप ही वो ऑटोमेटिकली काफ़ी सिल्की दिखाता है, काफ़ी स्ट्रेट दिखाता है। और जब तक आप अपने बालों को वॉश नहीं करेंगे तब तक आपकी जो स्ट्रेटनिंग है वो बालों से नहीं जाएगी, चाहे वो तीन दिन हो, चार दिन हो या पाँच दिन हो। जब तक आप वॉश नहीं करते हैं जब तक नहीं जाती है बिल्कुल भी स्ट्रेटनिंग। तो आइकॉनिक machine के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं और मैं आप लोगों को हमेशा ये चीज़ बताती हूँ कि कभी भी अगर आप पार्लर पर अपना कोई भी काम कर रहे हैं या आप पार्लर खोल रहे हैं अपना या पार्लर पर जाकर काम करा रहे हैं तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए कि आपके साथ में क्या प्रोडक्ट यूज़ हो रहा है, कैसा पार्लर है वो जिस जगह आप काम करा रहे हैं। क्योंकि देखिए आजकल क्या है, गली गली में पार्लर हैं और ज़रा ज़रा सा सीखने के बाद लोग पार्लर खोल लेते हैं। उन लोगों को नॉलेज नहीं होती है कि हमारे जो हेयर है या स्किन है उस पर हमें किस तरीके से काम करना है और उसकी वजह से हमारा बाल जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। तो हमेशा अपने बालों में आप जो है वो आइकॉनिक machine से ही स्ट्रेटनिंग कराइए, जिससे कि आपका बाल बहुत कम हार्म होगा और बहुत ईजीली आपके बालों में हो जाती है स्ट्रेटनिंग, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है। क्योंकि देखिए हीट से आपका बाल बहुत हार्म होता है और अगर उसका कोई प्रिकॉशन ना ले, जैसे कि हम लोगों ने देखिए हीट प्रोटेक्टर लगाया, फिर हम लोगों ने सीरम लगाया, उसके बाद हम आइकॉनिक machine से कर रहे हैं, तो इस तरीके की प्रिकॉशन जब हम लेते हैं तो हमारे बालों को बहुत कम हार्म होता है और बहुत अच्छे से जो है वो हमारा काम होता है। तो इन चीज़ों का प्लीज़ ध्यान रखिए। मैं काफ़ी नॉलेज अपनी वीडियो में आप लोगों को सबको देती रहती हूँ और आप लोगों को काफ़ी पसंद आती है वो नॉलेज। तो देखिए हम लोगों ने सेक्शन बनाए थे एयर टू एयर पार्टिंग के और पीछे की साइड के, और सबसे नीचे का जो सेक्शन था उसमें जो है वो छोटे छोटे से पार्ट लेकर हम लोग देखिए इस तरीके से machine के बीच में रख के और उसको प्रेसिंग करते चले जा रहे हैं। एक लेयर को हमें दो से तीन बार प्रेसिंग करनी है। क्या होता है ना, हम लोग एक बार प्रेसिंग करते हैं तो हमारा जो बाल है वो नॉर्मल स्ट्रेट होता है। जब हम उसी बालों को दो तीन बार प्रेसिंग के अंदर से निकालते हैं तो हमारा बाल बहुत अच्छे से स्ट्रेट हो जाता है और बहुत ही शाइनर हो जाता है और बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है। तो इन सब चीज़ों का भी ध्यान रखिए कि हमें कितनी बार प्रेसिंग machine में अपने बाल निकालने हैं।
और प्रेसिंग machine की जो हीट है वो आप 200 से ऊपर मत रखिए, क्योंकि देखिए टू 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 ट्वेंटी और टू थर्टी इतने तक चल जाता है, 200 तक भी चल जाता है। डिपेंड करता है कि आपके बालों की कंडीशन क्या है। अगर आपका बाल बहुत पतला है तो आप 200 तक ही हीट रखिए, और अगर आपकी बाल जो है वो काफ़ी हार्ड हैं और काफ़ी मोटा बाल है तो उसमें हमें 230 220 तक जो है वो हीट का लेवल लेकर जाना होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम लोगों को ध्यान रखनी चाहिए। और ऑटोमेटिकली हमारी जो मशीनें होती हैं, जैसे कि ikonic machine काफ़ी महंगी होती है, प्रोफेशनल ikonic machine है ये, तो ये ऑटोमेटिकली हीट को जो है वो कंट्रोल करती रहती है। और अगर इस machine को लगता है कि हीट बहुत ज़्यादा जा रही है तो वो ऑटोमेटिकली बंद भी हो जाती है और अपने आप फिर दोबारा से रीस्टार्ट भी हो जाती है। तो ये भी होता है ऑटोमेटिकली, जितनी भी machine होती हैं उनमें अगर हीट आपकी ज़्यादा चल रही हो तो वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगी, हीट कम हो जाती है तो ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाती हैं। तो हम लोगों को जो है वो उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो machine ही अपना कंट्रोल करती रहती है अपनी हीट को। बट जो नॉर्मल machine होती हैं, जो लोकल machine होती हैं, वो इस चीज़ को नहीं कर पाती ना। उनको ये रहता है कि हीट बहुत ज़्यादा हो रही है तो वो बंद हो जाए, या हीट बहुत कम हो रही है तो वो अपने आप स्टार्ट हो जाए, ऐसा उन मशीनों में नहीं होता है। तो प्लीज़ कोशिश करिए कि अच्छा टूल यूज़ करिए। हेयर से रिलेटेड जितना भी आजकल आप देख रहे होंगे, बहुत लोगों के बालों में बहुत अलग अलग तरीके की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, क्योंकि हम सही तरीका यूज़ नहीं कर रहे हैं बिल्कुल भी। किसी भी काम को करने का हम सही तरीका बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रहे हैं। रफ एंड टफ तरीके से अगर हम काम करेंगे तो हमारे जो बाल हैं उनको बहुत हार्म होता है। तो देखिए इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, छोटे छोटे से पार्ट आपको लेने हैं और छोटे छोटे से पार्ट में ही दो से तीन बार आपको बालों को machine के अंदर से निकालना है और बहुत अच्छे से स्ट्रेटनिंग हो जाएगी, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। और ये स्ट्रेटनिंग आपकी कम से कम तीन से चार दिन चलती है, जब तक आप अपना हेयर वॉश नहीं करते तब तक। और आप लोगों ने काफ़ी कमेंट आप लोगों के ये भी आते हैं कि मैम आपका पार्लर कहाँ पर है, तो मैंने कई बार आप लोगों को बताया है कि मेरा पार्लर जो है वो Moradabad में है। Moradabad Ashiyana Phase 1 में मेरा पार्लर है। पार्लर का नाम है Khushi makeover और आप बिल्कुल पार्लर तक आ सकते हैं और आप देख सकते हैं, देखिए फाइनल रिजल्ट कितना प्यारा आया है और कितने प्यारे इनके बाल लग रहे हैं। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा ज़रूर।